Hi, good evening everyone, hope everybody is doing great. So finally एक हमने काफ़ी अच्छी बुलिश रैली देखी मार्केट में काफ़ी दिनों बाद, जो इतने दिनों से चॉपी मूव्स थी, दोनों तरफ मार्केट घूम रही थी, उसके इतने दिनों बाद आज एक हमने अच्छी, बहुत अच्छी एक तरफ की मूव देखी। एंड I am sure काफ़ी ट्रेडर्स ने आज पैसा कमाया होगा। सो, उसके बारे में हम, अ, पूरा डिस्कस करेंगे and will also be discussing कि मैंने आज क्या ट्रेड किया। लेकिन उससे पहले देख लेते हैं आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। सो एल आई सी का I P O आज लिस्ट होना था and it's a little sad कि आज 8% डिस्काउंट पे लिस्ट हुआ है। सो, जिन भी लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए इसमें इन्वेस्ट किया था उनको तो इसमें वरी करने की चिंता नहीं है, because, uh, eventually मतलब ये जो कंपनी है बहुत अच्छी कंपनी है, एल आई सी कंपनी हम सभी जानते हैं इसके बारे में कितनी बड़ी कंपनी है ये। सो, इसलिए इवेंचुअली ये अच्छा आपको प्रॉफिट्स दे सकती है। लेकिन अगर आपने सिर्फ ग्रे मार्केट premium के लिए, सिर्फ लिस्टिंग गेन्स के लिए ही इसमें अप्लाई किया था, सो I hope कि आपने इसमें कुछ ना कुछ डिसीजन ले लिया हो, because ये काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट में खुली थी आज। और वहीं अडानी फैमिली ने अब एक ये ऑफर किया है कि, आ, उन्होंने ऑफर किया कि वो 26% स्टेक लेना चाहते हैं अंबुजा सीमेंट और एसीसी में from the public share holders. So अब देखते हैं कि इस पे आगे क्या टेक होता है and I will update you about it. And, uh, इसमें आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर ने, uh, टोल कलेक्शन किया है अप्रैल में ऑफ 327 करोड़, जो कंपेयर टू अगर हम मार्च करें तो वो 306 करोड़ था। तो इसमें काफ़ी अच्छा इस, इन्होंने इंक्रीज किया है टोल। सो चलिए अब देख लेते हैं, अ, मेरी ट्रेड के बारे में और मैंने आज क्या ट्रेड किया, और उसके बाद हम देखेंगे कल के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स। तो सबसे पहले मैं आपको पोजीशंस दिखा देता हूँ, ये मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। अब आप रिफ्रेश करके देखेंगे तो 4270 आज पॉजिटिव में क्लोज किया है। आ, ये मैं ऑर्डर्स में दिखा देता हूँ। सो ऑर्डर्स में आप देखेंगे तो 940 एग्जैक्टली, आ, 50, 950 का shortstraddle बेच दिया था और उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर ही जा रही थी आज, जिसकी वजह से, अ, मेरा 1023 पे calloption का स्टॉप लॉस हिट हो गया था। वेल, banknifty ने मॉर्निंग में थोड़ी चॉपी मूव दिखाई थी, because banknifty ने मॉर्निंग में ही थोड़ा एक डिप दिखाया था नीचे की तरफ, उसके बाद वो ऊपर गई थी। लेकिन nifty कंटिन्यूसली ऊपर ही जा रही थी मॉर्निंग से, जिसकी वजह से 1023 पे मैंने अपना calloption का जो मेरा स्टॉप लॉस है वो हिट हो गया था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, अ, ट्वेल्व, अ, फिफ्टी फाइव पे मेरा putoption भी मैंने एग्जिट कर दिया 66 पे, जो मैंने putoption 135 का बेचा था वो मैंने 66 पे एग्जिट कर दिया 1255 पे। वेल, ये इसलिए हुआ because, अ, जैसा आपको मालूम है, जो मेरी वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं उनको ये डेफिनेटली मालूम होगा कि ये पूरा महीना ही मेरे को, अ, सिर्फ, अ, मतलब जो मैं सिस्टम फॉलो कर रहा हूँ उसमें मैंने थोड़ी डिस्क्रिशन यूज़ की एंड उस डिस्क्रिशन की वजह से ही मुझे पूरा महीना, अ, was actually saving me because of my discretion.
लेकिन अगर मैं जो मैं सॉफ्टवेयर अगर मैं यूज़ करता, जो मैं सिस्टम trading यूज़ करता, वो सॉफ्टवेयर में एक्चुअली अभी भी नेगेटिव में है, लेकिन I was a little positive मेरा पोर्टफोलियो थोड़ा पॉजिटिव में था। It's only the only reason is कि मैं थोड़ा उसमें डिस्क्रिप्शन यूज़ कर रहा था और वैसे ही आज भी मैंने थोड़ा डिस्क्रिप्शन यूज़ किया, लेकिन वो डिस्क्रिप्शन थोड़ी गलत हो गई because मेरी ट्रेड एग्जिट करने के बाद भी मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती चली गई, जिसकी वजह से मुझे एक बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता था आज। सो, शायद जितना आज प्रॉफिट हो उससे डबल प्रॉफिट या उससे ज़्यादा भी प्रॉफिट हो जाता। लेकिन जो मैंने ट्रेड एग्जिट कर दी एक बजे एक बजे के बाद फिर मार्केट ने काफ़ी अच्छा बुल रन दिखाया था एंड उसकी वजह से दिक्कत हो गई। सो, एक बार मैं आपको चार्ट्स में दिखा देता हूँ सो, आपको बेटर समझ आएगा। nifty में आप देखेंगे तो मार्केट आज गैप अप खुली थी एंड अब गैप अप खुलने के बाद कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर ही जा रही थी और मैंने देख आप देखेंगे तो एक बजे के आसपास इस कैंडल पे सॉरी I think इस कैंडल पे मैंने एग्जिट कर दिया था। अब उसका रीज़न बहुत ही सिंपल था। अगर मैं आपको रीज़न बताऊं तो मार्केट एक तो गैप अप खुली थी, उसके बाद वो प्राइस एक्शन के हिसाब से कंटिन्यूसली ऊपर जा रही थी एंड इसी लेवल पे सिक्सटीन वन फोर्टी के लेवल पे एक रेसिस्टेंस लिया था nifty ने। और वो रेसिस्टेंस क्या था? वेल, जब nifty ने सिक्सटीन एट्टी तोड़ा तो उसके बाद एक गैप पेंडिंग था और मुझे एटलीस्ट ये उम्मीद थी कि अगर ये 1680 तोड़ता है सो nifty एटलीस्ट ये गैप फिल करने की कोशिश कर सकता है और nifty ने वैसा ही किया। nifty ने ये गैप फिल किया अच्छे से और 16150 तक ये गई अच्छे से मार्केट। लेकिन उसके बाद मुझे उम्मीद इतनी नहीं थी कि 16200 तक जाएगी। वेल अगर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो मैंने कहीं ना कहीं सोचा हुआ था कि हो, हो, कि हो सकता है कि मैं अगर 16200 पे आई तो 16200 आते ही मैं अपनी ट्रेड काट दूंगा, because आप देखेंगे तो 16200 पे भी बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है। लेकिन फिर उससे पहले भी एक मतलब यहाँ पे गैप बना हुआ है, तो गैप जैसे ही फिल हुआ उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली यहाँ पे थोड़ी रिजेक्शन दिखाने लग गई। और मैं मतलब क्योंकि आपको जैसा मालूम है मैं भी सिस्टम फॉलो कर रहा हूँ एंड साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है ड्रॉडाउन फेस हैंडल करना, जो क्योंकि हमारा सिस्टम अभी अभी थोड़ा ड्रॉडाउन में चल रहा है, सो इसी वजह से साइकोलॉजी हिट होती है, इमोशंस थोड़ा कंट्रोल करना मुश्किल है, जिसकी वजह से आ, मेरे को यहाँ पे लगा कि यहाँ पे कंटिन्यूसली रिजेक्शन आ रहा था because इसने गैप फिल करने गैप फिल कर दिया था। उसके बाद आप देखेंगे तो 16130 एग्जैक्टली इसी लेवल पे nifty वापस से नीचे आई थी और जब ये लेवल तोड़ा और ये लेवल इतने अच्छे से ब्रेक नहीं कर पाया और वापस से इसने फिर थोड़ी नेगेटिव कैंडल्स ही बनाई, सो मुझे यहाँ पे रिस्क नहीं लेना था और मैंने अपनी ट्रेड काट दी। लेकिन आप देखेंगे तो उसके बाद फिर अच्छा खासी रैली इसमें आई है अराउंड 140 पॉइंट्स की और, जिसकी वजह से एक पोटेंशियल जो अच्छा प्रॉफिट्स और हो सकता था वो नहीं हुआ। But that's fine, it's part of game and हम भी इसमें सीख रहे हैं uh, कैसे इमोशंस को आपको कंट्रोल करना है, कैसे आपकी साइकोलॉजी अफेक्ट नहीं होनी चाहिए trading में। Well all that we are learning and I am sure we will learn, क्योंकि एक दो दिन की गेम नहीं है। सो, चलिए अब देख लेते हैं कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स। अब कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स देखेंगे तो मार्केट बहुत अच्छी जगह पे क्लोज हुई है।
और अगर इसमें मार्केट कल फ्लैट खुली और 16300 निकलता है सो आपको इसमें इमीडिएटली 16400 तक का इसमें टारगेट दिख सकता है। एंड अगर 16400 में निकलता है उसके बाद फिर एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस आ जाता है 16500 के आसपास, जो एक साइकोलॉजिकल रेसिस्टेंस भी बन जाता है nifty के लिए। और हम नीचे की तरफ अब देखेंगे सो 16200 एक इमीडिएट सपोर्ट एक्ट कर सकता है। और अगर 16200 निकलता है फिर वापस से जो वो रेंज थी 16150 की रेंज, 150 से 135 की रेंज, वो एक सपोर्ट के लिए, सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है। एंड उसके बाद one of the major support is 1680, जो मुझे लगता है कि अभी थोड़ा तोड़ना उसको मुश्किल होगा। और जो ये रेंज बनाई थी मार्केट ने उस रेंज से निकल चुकी है, तो हो सकता है कि थोड़ा हमें बुलिश मूव दिख जाए nifty में और। सो, अब देख लेते हैं banknifty. वेल banknifty आप देखेंगे तो banknifty भी आज एक स्लाइट गैप अप खुली थी, लेकिन गैप अप खुलने के बाद इसने थोड़ा डिप दिखाया, थोड़ा डिप दिखाने के बाद फिर इसने कंटिन्यूस ऊपर की, ऊपर की मूव दिखाई। लेकिन compare to Nifty, Nifty continuously एक ही रेंज में ऊपर की तरफ जा रही थी, लेकिन banknifty ऐसा नहीं था। और banknifty ने भी अभी जो ये चैनल था अपना 34,000 और 33,000 उस रेंज को तोड़ दिया है एंड उसके ऊपर क्लोज किया है। अब banknifty में भी जैसे ही इसमें 34,400 निकलता है फ्लैट खुलने के बाद, अगर 34,400 निकलता है इसमें इमीडिएट टारगेट 34,700 तक का आ सकता है। एंड अगर 34,700 भी निकलता है फिर इसमें जो नेक्स्ट टारगेट आ जाता है वो 35,150 का ही है, जो बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है banknifty के लिए। और अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे सो 34,000 एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 34,000 एक इमीडिएट सपोर्ट भी है और एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। और 34,000 अभी नहीं तोड़ना चाहिए banknifty को अगर ऊपर जाना है तो। और अगर ये टूटता है फिर वापस से banknifty उसी रेंज में फंस जाएगा जो 34,000 और 33,000 की रेंज है, और फिर उसी में ट्रैवल करेगा एंड स्टॉप लॉस हिट करता रहेगा कंटिन्यूसली। लेकिन अभी जैसा आज मूवमेंट हुआ है nifty और banknifty दोनों में, लगता है कि थोड़ा अभी बुलिश मूव आ सकता है दोनों मार्केट में एंड विल सी कैसा जाता है। सो, नीचे की तरफ अभी इमीडिएट सपोर्ट है 34,000 एंड उसके बाद फिर उसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट आ जाता है वो अराउंड 33,600 का आ जाता है, जो भी एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट हो जाता है banknifty के लिए। सो दैट्स इट गाइस, ये था nifty और banknifty का एनालिसिस। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि आपने क्या ट्रेड किया, कैसा आ, मतलब आपने को क्या क्या एडजस्टमेंट्स करनी पड़ी एंड how did go. और यही था आज के लिए गाइस। आज वापस से एक बहुत ज़्यादा अच्छी लर्निंग मिली है मेरे को, बिकॉज डिस्क्रिशन की वजह से जो मैं बच रहा था आज डिस्क्रिशन की वजह से ही थोड़ा हिट हुआ, बिकॉज थोड़ा अच्छा प्रॉफिट हो सकता था लेकिन वो प्रॉफिट से थोड़ा हम चूक गए। But that's fine, it is all part of the game. But the point is अगर आप कोई गलती भी करते हैं सो उस गलती से अगर आप सीख रहे हैं बार बार then there is no problem in that, because अगर आप वो नोट कर लेते हैं गलती then you will not be repeating that again, और uh, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा सीखने को भी मिलता है। So that's it for today guys, let's meet tomorrow then.